ये चाहे तो आपको धन समपती से माला माल कर सकते हैं. व्यंतर देवों की एक जाती और है जुंबक देव. तिर्यक लोक में रहने से इने तिर्यक जुंबक भी कहते हैं. वे अपनी इच्छा के अनुसार, स्वतंत्र प्रवरिती करने वाले और निरंतर क्रेडा में रत रहने वाले देव है ये अती प्रसंद चित रहते हैं और मैथुन सेवन की प्रवृत्ती में आसक्त बने रहते हैं जिन मनुश्यों पर ये प्रसंद या खुश हो जाते हैं उन्हें धन संपती आधी से सुकी कर देते हैं और जिन पर ये कुपित हो जाते हैं या नाराज हो जाते है उनको कई प्रकार से हानी पहुचा देते हैं या नुकसान कर देते हैं दिक्षा के पूर्व जब तीर्थंकर भगवान वर्सिदान देते हैं तब ये जुंबग देव ही उनके बंडार बरते हैं इन जुंबग देवों के दस प्रकार है पहला है अन्न जुंबग यानि भोजन के परिमान को बढ़ा देना, घटा देना, सरस कर देना, निरस कर देना आदी की सकती रखने वाले देव है अन जुम्बक दूसरे प्रकार है पान जुम्बक पानी के परिमान को घटा देने वाले या बढ़ा देने वाले देव पान जुम्बक कहलाते हैं वस्त्र जुम्बक वस्त्र के परिमान को घटाने और बढ़ाने की सक्ती रखने वाले देव हैं वस्त्र जुम्बक चोथे हैं लयन जुम्बक घर, मकान, आदी की रक्षा करने वाले देव लयन जुंबक है पांचवे प्रकार के हैं शयन जुंबक सईया आदी की रक्षा करने वाले देव शयन जुंबक है छटे है पुश्प जुंबक फूलो की रक्षा करने वाले देव पुश्प जुंबक है साथवे है फल जुंबक फलों की रक्षा करने वाले देव फल जुंबक है आटवे है पुश्प फल जुंबक फूलों और फलों की रक्षा करने वाले देव है पुश्प फल जुंबक नवे है विद्या जुंबक विद्याओं की रक्षा करने वाले देव विद्या जुम्बक है दसवे हैं अव्यक्त जुम्बक सामान्य रूप में सब पदार्तों की रक्षा करने वाले देव अव्यक्त जुम्बक है तो ये थी संचिप्त जानकारी जुम्बक देवों की आज का प्रश्ण है कि वान व्यंतर देवों के कितने प्रकार है कमेंट में बताएं वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब करें